दुनिया के अगर कुछ selected space agencies के बारे में आप जानते होंगे तो आपने इजरो का और NASA का नाम तो जरूर ही सुना होगा NASA का नाम दोस्तो आपने जादा इसलिए सुना है क्योंकि उनके उपर Hollywood की movies बहुत जादा बनी है पर इसके अलावा भी कई ऐसे space agencies हैं जो की बहुत ही उम्दा क्लास से काम करती है और NASA से कहीं से भी कम नहीं कहला सकती उसमें रश्या का रोस कॉस्मोस और भारत का इजरो भी एक है भारत का इजरो कुछ चीजों में जरूर NASA से पीछे है जैसे कि Human Space Flight Mission लेकिन कई चीजों में भारत का जो इजरो है वो NASA से भी आगे जा चुका है अपनी capabilities को बढ़ा के और इजरो जहां पे अपनी कोशिशों को और आगे कर रहा है कि वो दुनिया की बागी space agencies को न सिर्फ टक कर दे बलकि उनसे आगे भी बढ़ पाए उसी के तहट इजरो ने अपना एक man mission यानि की human mission प्लैन किया है गगन यान जिसकी launch date है अगस 2022 के आसपास और उसके तहट जो भारत से चार astronaut है वो रशिया में training ले रहा है क्यों रशिया में training ले रहा है क्योंकि ये हमारा पहला space mission होगा जिसमें कि हम किसी इनसान को भेजने वाले हैं space में और उन्हें फिर space में भेज के सुरक्षित वापस लाना है तो उसके लिए हमें ऐसी training की जरूरत है जो की कोई ऐसी country प्रोवाइड कर सके जो की already space में अपने astronauts को भेज चुकी हो भारत इसके लिए दो agencies की help ले रहा है सबसे ज़्यादा help ले रहा है भारत रशिया से यहां पे अब भारत के इजरो को मदद की जरूरत थोड़ी सी पड़ी है NASA की अमेरिका के साथ भारत की relation इस समय काफी बहतर हुए है last 3-4 सालों में लेकिन अब NASA इसमें क्या help करता है भारत की नहीं help करता है यह आने वाला वक्त ही बताएगा हाला कि NASA और इसरो इन दोनों ने ही एक साथ मिलके एक mission को भी launch करना है 2022 में जिसके ओपर NASA और इसरो अल्रेडी मिलके काम कर रहा है लेकिन यहां पे जो इसरो को तकनीक चाहिए NASA से वो थोड़ी अलग चीज़ है और यह चाहिए गगन यान mission के लिए इसरो को green propulsion system और life support system यह दो तरह के support NASA से इसरो की उमीद बनी हुई है हमें देखना है कि यह दो तरह के system की support को क्या NASA provide करता है या नहीं करता है अगर NASA provide करेगा यह support तो obvious है कि भारत और अमेरिका के जो रिष्टे है वो और ज्यादा उचाईयों कुछ हुएंगे यह propulsion system green propulsion system क्य तो यह एक तरीके का fuel है दोस्तो जो हमारा satellite जाता है आसमान में वो एक thrust से काम करता है उसमें भी fuel चाहिए होता है वो orbit करता है हमारे अर्थ को जो हमारा satellite होगा या आप कहलो जो वो capsule होगा जिसमें हमारे लोग बैठे होंगे हमारे astronauts उसको भी fuel चाहिए होगा और उसमें green propulsion system काम करता है और ये green propulsion system पर इजरो खुद भी काम कर रहा है लेकिन obvious है कि अभी हमें अगर जरूरत है तो हमारा जो green propulsion system है ये अभी उतना काबिल नहीं हुआ है कि उस पे हम किसी human flight mission को भेज दे तो एक ये चाहिए दूसरा life support system चाहिए होता है क्योंकि space में life support system बहुत ज्याद ये इजरो का रश्या से ना लेने का कई reason हो सकता है रश्या से हो सकता है negotiation में कोई बात तुकत आई हो हो सकता है कि रश्या ये system supply करने को तयार हो पर फिर भी NASA के साथ इजरो चाहता है tie up करना ताकि future में हमारे relations NASA और रश्या यानि कि अमेरिका और रश्या दोनों से ही अच् सुझाओ के लिए comment section आपके लिए खुला हुआ है अपने सुझाओ वहां जरूर लिखें नमस्कार जय हिंद